जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं, ये हेडिंग है कि Haryana passes bill against the conversion, Congress walks out. अब जनाब ये क्या है Haryana passes bill against the conversion, आइए जानते हैं। देखिए हरियाणा ने आज पास किया है Haryana prevention of unlawful conversion of religious bill 2022, ठीक है। अब इस बिल का एम क्या है, जैसे गा-, हरियाणा की गवर्नमेंट कह रही है कि it is aimed at preventing religious conversion through force, undue influence और अलर्टमेंट। मतलब किसी को भी लालच देकर, जबरदस्ती, जबरन या किसी को भी बहला फुसला कर अगर कन्वर्जन आप करते हैं तो आप इसकी श्रेणी में आते हैं, ठीक है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जो, अ, भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं हरियाणा के, उन्होंने कहा कि इससे होगा ये कि जो आप ये law, law तो ला रहे हैं, लेकिन इससे डिस्प्यूट होगा इंटर रिलीजियस मैरिजेस के बीच में, क्योंकि जाहिर सी बात है कि कुछ जब दो शख्स हैं, पति और पत्नी, अगर दूसरी इंटर कास्ट मैरिज करी है या इंटर रिलीजन मैरिज करी है तो उसके ऊपर ये बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। अब इस बिल के अकॉर्डिंग सबसे बड़ी बात जैसे हमने बताया कि या तो कोई फोर्स के थ्रू लालच या बहला फुसला कर करता है कि there is a provision of imprisonment of 1 to 5 year, एक साल से लेकर 5 साल तक की सजा हो सकती है और, ए, जुर्माना जो लगेगा वो 1 लाख से कम तक का नहीं लगेगा, ठीक है। और जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि सिमिलर बिल भी पास किए गए पिछले कुछ राज्यों में, जैसा कि बीजेपी रूल स्टेट है हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश में भी, ठीक है। अब चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर, उनका कहना है it is aimed at instilling fear among those who commit crime, मतलब जो क्राइम करने का सोचते हैं उनके अंदर एक डर पैदा करेगा, राइट, ये उनका कहना है। अब खट्टर जी ये कहते हैं, जैसा कि सभी लोग देख पा रहे हैं ये उनका फोटो है। खट्टर जी कहते हैं कि a person can change religion as per his own free will. जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि हमारे देश में अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 25 you have a right to choose your religion, आप अपने धर्म को अपने हिसाब से चुन सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर जबरन कोई इसे फोर्सिबली कन्वर्ट करने की कोशिश करेगा या उसे बदलने की कोशिश करेगा किसी भी मीन से, तो ये जो law है, ये बिल है, उसे कंट्रोल करने की कोशिश करेगा, कंट्रोल करेगा, राइट, ये उनका कहना है, ठीक है। अब जैसा कि उन्होंने बताया कि इंटर रिलीजन मैरिजेस, जैसा कि, अ, हमारे जो भुवन सिंह हुड्डा है, उन्होंने कहा जो इंटर रिलीजन मैरिजेस हैं, अ, जो हिंदू और सिख बी-, अ, सिख फैमिली के बीच में होती है, तो इससे होगा ये कि डिस्प्यूट बढ़ेगा हस्बैंड और वाइफ में। Even after the 2 years of marriage अगर कोई भी कंप्लेन करता है तो बेचारा बंदे को बिहाइंड द बार्स जेल की हवा खानी पड़ सकती है, ठीक है। तो उनका ये कहना है कि अगर आप इस law को ला रहे हैं तो ऐसी कोई कंप्लेन जो है after the 1 month of marriage ना हो, ठीक है। अब ऐसा कहना है कांग्रेस किरण चौधरी जी, जो उनका कहना है कि the marriage is a personal domain and is a propose law is a invasion of a personal domain, ठीक है। उन्होंने कहा है कि ये जो मूव है ये आर्टिकल 25 का वायलेशन है और एक कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ा ही दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। अब आइए जानते हैं कि आखिरकार ये हरियाणा अपने पासेस किया है तो उसकी बेसिक जानकारी हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि freedom of religion state almost 9 state से भी ज़्यादा में पास हो चुका है, जिसमें उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, छत्तीसगढ़, ओडिशा, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड शामिल है। अब आपको मालूम है आर्टिकल 25 क्या कहता है। देखिए article 25 guarantees freedom of religion to all person in India. It provides that all person in India subject to public order, morality, health and other provision are equally entitled to freedom of conscience. मतलब उनको हक होता है right to freely profess, practice and propagate religion, ठीक है। अब आइए जानते हैं कुछ हरियाणा के फैक्चुअल बातों के बारे में। हरियाणा की बात करते हैं कि नॉर्दर्न पार्ट ऑफ कंट्री है, ठीक है। ये ईस्टर्न पंजाब से निकला हुआ है। इसको 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसका फॉर्मेशन हुआ था और फॉर्मेशन हुआ था लिंग्विस्टिक बेसिस, भाषा के आधार पर, भाषीय आधार पर हुआ था हरियाणा का, ठीक है। ये 21 है एरिया के टर्म में इसकी रैंकिंग है और 1.4% इंडिया का लैंड एरिया कवर करता है। इसकी स्टेट कैपिटल की बात करूँ तो चंडीगढ़ इसकी कैपिटल है और जो साथ ही साथ शेयर करता है कैपिटल पंजाब के साथ, क्योंकि उसके नेबरिंग स्टेट है पंजाब, राइट। और मोस्ट पॉपुलर सिटी फरीदाबाद है, राइट, आपको मालूम होगा। और गुड़गांव ऐसी सिटी है जिसमें लार्जेस्ट फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजिकल हब है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर डिफरेंट बेसिक फैक्चुअल बातें कि 6 एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है, 22 डिस्ट्रिक्ट है, 72 सब डिवीजन है, तिरानवे तहसील है, 50 सब तहसील है, ठीक है। बेसिक अगर आप किसी भी हरियाणा एचपीसी के एग्जाम देते हैं तो सब काम आएगी। आप देख सकते हैं हरियाणा साल, haryana sarkara या गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की सील है, ये आपको ध्यान रखना होगा। एक तरह नेशनल चिन्ह भी है इसका, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें तो ये इंडिया का मैप है। इस इंडिया के मैप में आप देख सकते हैं यहाँ पर अबाउट राजस्थान के पड़ोसी है, पड़ोसी स्टेट कौन कौन से हैं हरियाणा के, राजस्थान हो गया, पंजाब हो गया, उत्तर प्रदेश, हिमाचल, ओके एंड बस ये तीन है और दिल्ली, ठीक है। ये आपको दिख रहा होगा, है ना, ये इतने सारे हैं यहाँ पर। अगर हमने बात, बात तो कर ही चुके हैं कि चंडीगढ़ से कैपिटल लार्जेस्ट सिटी फरीदाबाद है। गवर्नर की बात करें तो गवर्नर यहाँ है बंडारू दत्तात्रेय, यहाँ का गवर्नर है। चीफ मिनिस्टर की बात करूँ तो मनोहर लाल खट्टर चीफ मिनिस्टर है बीजेपी से। डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है वो दुष्यंत चौटाला है, वो है जेजेपी से, ठीक है। उसके बाद लेजिस्लेचर की बात करूँ 90 सीट है यहाँ पर, और पार्लियामेंट्री की बात करूँ तो राज्यसभा की 5 सीटें हैं और लोकसभा की 10 सीटें हैं। उसके बाद टोटल एरिया की बात करूँ तो चौवालीस हज़ार दो सौ बारह स्क्वायर किलोमीटर है और ट्वेंटी फर्स्ट है इसके एरिया के मामले में ऑल ओवर इंडिया में। पॉपुलेशन है almost more than twenty two crore fifty three lakh, okay. उसके बाद जो हरियाणवी लैंग्वेज बोली जाती है, ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी है और एडिशनल लैंग्वेज इंग्लिश, पंजाबी और हरियाणवी, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पर सेक्स रेशियो 0.91 है, लिटरेसी रेट 83.78% है। उसके बाद यहाँ पर एम्बलम ऑफ हरियाणा तो मैं बताया था वही है नेशनल सील यहाँ पर। और मैमल है ब्लैक बक, यहाँ का सिंबल है, स्टेट मैमल है ब्लैक बक, स्टेट बर्ड है ब्लैक फ्रैंकोलिन, स्टेट फ्लावर है आपका लोटस एंड स्टेट ट्री है पीपल, राइट। तो उम्मीद है आपको ये बेसिक जानकारी हरियाणा के बारे में समझ में आई होगी कि किस तरह से एक बार हरियाणा के जो मतलब यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि किस तरह से जब आपके कोई एक क्वेश्चन आता है तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सब इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब यहाँ पर बिल सिर्फ हरियाणा ने पास किया, लेकिन हरियाणा से रिलेटेड मैंने सभी आपको जो प्रॉब्लम्स हैं, जो भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एग्जामिनर के थ्रू, वो सब बता दिए हैं। उम्मीद आपको समझ में आएगा। समझ में आया तो जोरदार लाइक share subscribe कीजिए। मिलते हैं अगले video में, धन्यवाद।